हेलो बच्चों, आज हमारा क्वेश्चन है write three fraction equivalent to. हमें थ्री फ्रैक्शन लिखना इक्विवेलेंट टू अपॉन फोर के इक्विवेलेंट। अब देखो टू अपॉन फोर के इक्विवेलेंट लिखने, इक्विवेलेंट मतलब जब हम उसको लोएस्ट फॉर्म में करें तो टू अपॉन फोर ही हमारा आना चाहिए। तो हम क्या करेंगे, न्यूमरेटर को भी टू से और डिनोमिनेटर को भी टू से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो टू टू जा कितना होता है भाई, फोर होता है, और फोर टू जा एट, तो एक तो हमारा हो गया फोर अपॉन एट। अब दूसरे निकालेंगे तो टू अपॉन फोर का हम किससे करेंगे, थ्री से कर देंगे। न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर सेम नंबर से हम मल्टीप्लाई करेंगे। टू थ्री जा सिक्स, फोर थ्री जा ट्वेल्व। ऐसे टू अपॉन थ्री फोर को हम किससे कर देंगे, अब थ्री से कर देंगे, और फोर से करेंगे, सॉरी थ्री से हमने कर दिया, अब फोर से करेंगे तो फोर टू जा एट और फोर फोर जा सिक्सटीन। तो ये हमारे इक्विवेलेंट पहला, दूसरा और तीसरा। ऐसे अगर हमें निकाल तो फाइव से कर देंगे, फिर सिक्स से कर देंगे, ओके। ऐसे हमारे देखो फोर अपॉन नाइन है भाई, पहला हमें करना टू से, न्यूमरेटर को भी और डिनोमिनेटर को भी टू से, कितना हो जाएगा एट अपॉन एटीन हो जाएगा। फोर अपॉन नाइन को आप किससे करेंगे, थ्री से करेंगे, कितना हो जाएगा ट्वेल्व अपॉन ट्वेंटी सेवन हो जाएगा। ऐसे फोर अपॉन नाइन को हम किससे करेंगे, आप फोर से करेंगे, कितना हो जाएगा हमारा सिक्सटीन अपॉन थर्टी सिक्स। तो ये हमारे इक्विवेलेंट फ्रैक्शन हो गए। अगर हम इसको लोएस्ट फॉर्म में करेंगे तो सेम यही नंबर हमारा आएगा। थ्री अपॉन सिक्स को करेंगे तो पहले किससे करना भाई, टू से, न्यूमरेटर को भी और डिनोमिनेटर को भी, कितना हो जाएगा सिक्स अपॉन ट्वेल्व हो जाएगा। थ्री अपॉन सिक्स को आप किससे करेंगे, थ्री से करेंगे, कितना हो जाएगा नाइन अपॉन एटीन हो जाएगा। ऐसे थ्री अपॉन सिक्स से आप फोर से करेंगे, कितना हो जाएगा हमारा ट्वेल्व अपॉन ट्वेंटी फोर हो जाएगा, ओके। ऐसे सिक्स अपॉन नाइन का निकालना है तो देखो सिक्स अपॉन नाइन का इक्विवेलेंट पहले हम न्यूमरेटर को भी टू से और डिनोमिनेटर को भी टू से मल्टीप्लाई कर दो, ट्वेल्व अपॉन कितना हो जाएगा भाई एटीन हो जाएगा। अब न्यू अब किससे करेंगे, थ्री से करेंगे, सेम नंबर से हमें मल्टीप्लाई करना, एटीन अपॉन ट्वेंटी सेवन। अब सिक्स अपॉन नाइन को किससे करेंगे, फोर से करेंगे भाई, twenty four upon thirty six हो जाएगा, हमें मल्टीप्लाई करना है भाई simply, okay. Five upon seven, five upon seven पहले टू से numerator denominator ten upon fourteen, five upon seven को थ्री से numerator denominator fifteen upon twenty one, five upon seven को फोर से कितना हो जाएगा ट्वेंटी अपॉन ट्वेंटी एट। ऐसे हमें टू अपॉन एट से टू से करेंगे कितना हो जाएगा four upon sixteen, two upon eight को हम किससे करेंगे अब थ्री से करेंगे तो कितना हो जाएगा six upon twenty four, okay. ऐसे हम क्या करेंगे टू अपॉन एट को हम करेंगे फोर से, अब कितना हो जाएगा एट अपॉन थर्टी टू। ये हमारे हो गए इक्विवेलेंट फ्रैक्शन।